नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि बैंडी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, बैंडी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और बैंडी टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सक और यह भी डिसकस करेंगे कि बैंडी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, बैंडी एक ब्रैंड नेम है, बैंडी टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन अलबेंडाजोल 400 mg होता है, बैंडी टैबलेट का उप्योग पेट में कीडो को मारने के लिए किया जाता है, बैंडी टैबलेट पेट में कीडो को मारकर और स्टूल के जरीए पेट के कीडो को शरीर से बाहर निकालने में मदद करती है, पेट में कीडो की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है, बच्चों के पेट में कीडे होना एक सामान्य बात है, ले पेट में कीडे होने पर व्यक्ति को खाया पिया अच्छी तरह से नहीं लगता है। पेट में कीडे होने पर बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है। जैसे पेट में दर्ध होना, सिरदर्ध होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, धूप कम होना और तवचा पर खुजली होना आदी साइड इफेक्ट्स बैंडी टैबलेट की वज़ह से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की बैंडी टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। बैंडी टैबलेट को फैटी भोजन करने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। फैटी भोजन का मतलब है कि जिसमें फैट का लेवल ज्यादा हो जैसे दूद, घी, अंडे आदी। आमतोर पर बारा वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर पेट के कीडो को साफ करने के लिए बैंडी 400 एमजी टैबलेट की एक टैबलेट को केवल एक ही बार लेने की सला देते हैं। पेट में कीडो की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर डॉक्तर दो सपता बाद बैंडी टैबलेट को दोबारा भी लेने की सला दे सकता है। बैंडी टैबलेट को लेने से पहले आपको बैंडी टैबलेट को मुँ में अच्छी तरह चबा लेना चाहिए। उसके बाद एक गिलास दूद या एक गिलास पानी पीना चाहिए। बैंडी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम दिसकस करेंगे की बैंडी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी बहुत ज्यादा होने पर बैंडी टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना बैंडी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए बैंडी टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को बैंडी टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बैंडी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं